हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ एकदम हलवाई जैसे खस्ता कुरकुरा सेव नमकीन की रेसिपी। आप इसको इजीली घर में बना सकते हो, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और बहुत ही खस्ता बनती है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा, एकदम आपके जो नमकीन है वो बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार होंगे और आप इसे एक बार बना करके पूरे दो से तीन महीने तक आराम से स्टोर करके रख सकते हो। और इस नमकीन को साथ ही में बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। तो चलिए फिर हम रेसिपी को देख लेते हैं कैसे बनाना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिए बेसन। तो मैंने यहाँ पे टोटल दो कप बेसन लिया है फ्रेंड्स। आप अपने हिसाब से इस नमकीन को कम या ज़्यादा फिर बना सकते हो और आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ा सा आप इसमें चावल का आटा भी मिक्स कर सकते हो फ्रेंड्स, ठीक है। तो चलिए अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा नमक को। और अब हमें यहाँ पे डालना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, करीब वन फोर्थ टीस्पून के करीब, और हाफ टी स्पून हमें यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर डालना है। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अभी हमें सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है, मिला देना है ताकि नमक और मसाले अच्छे तरीके से मिल जाए। और इस तरीके से एक बार बना करके देखिएगा, एकदम मार्केट से भी अच्छे बन करके तैयार होते हैं। तो अब हमें यहाँ पे डालना है टू टीस्पून ऑयल। इससे ज़्यादा हमें तेल यहाँ पे नहीं डालना है फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाला है, आपको यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल इस तरीके का ऑयल नहीं डालना है। और अब हम इस तेल को बेसन में अच्छे तरीके से रफ कर करके इस तरीके से मिलाएंगे। इसको आप जितना अच्छी तरीके से मिलाओगे, हमारा जो सेव नमकीन है वो बहुत ही खस्ता बन करके तैयार होंगे फ्रेंड्स। तो इस तरीके से एकदम पेशेंस के साथ इसको मिलाइएगा धीरे धीरे और इस तरीके से लास्ट में बांध करके देखिएगा ये बंध रहा है तो इसका मतलब हमने जो तेल डाला है वो एकदम परफेक्ट है। अगर आपको थोड़ा सा कम लगे तो इसमें आप और एक चम्मच तेल डाल सकते हो। तो ये परफेक्ट है हमारा मोयन। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी ले लेंगे और पानी को हम यहाँ पे डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो लगा करके हमें तैयार कर लेना है। और बेसन का जो डो होता है इसको लगाने के लिए बहुत ही कम पानी का इस्तेमाल होता है फ्रेंड्स। बेसन में बहुत ही कम पानी लगता है, तो यहाँ पे ध्यान से पानी का यूज़ करिएगा। तो थोड़ा-थोड़ा पानी को डालते हुए हम इसका एक सॉफ्ट आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा टाइट या फिर बहुत ज़्यादा गीला हमें नहीं रखना है, ठीक है। तो ये देख लीजिए ये बहुत ही अभी चिपक रहा है, क्योंकि जो बेसन होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा चिपकती है, बहुत ही चिपचिपी होती है फ्रेंड्स। तो हमें इसको ठीक करने के लिए, इसको पूरा स्मूथ करने के लिए हमें यहाँ पे ऑयल डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल को डाल लीजिएगा और वापस इसको मिला लीजिएगा तो एकदम ये स्मूथ होकर के तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल को डाल दिया है और इसको वापस से मैं अच्छे तरीके से मैं इसको मिला लूँगी तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से स्मूथ हो जाएगा फ्रेंड्स। तो ये देख लीजिए, आप देख सकते हो ये बहुत ही स्मूथ हो चुका है और इसका जो डो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं।
तो जिस तरीके से हम रोटी बनाने के लिए जो डो लगाते हैं उससे भी बहुत ज़्यादा इसे सॉफ्ट रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। तभी एकदम सेव नमकीन हमारे परफेक्ट बनेंगे। तो डो हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम इसकी नमकीन बना लेते हैं। तो सेव नमकीन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक सेव मेकर लिया है। ये मशीन ईज़िली आपको ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन भी आपको ये मिल जाएगी और इसका जो प्राइस है वो बहुत ही कम प्राइस है। और इसमें आपको इस तरीके से अलग-अलग तरह के प्लेट्स मिलते हैं। तो यहाँ पे जो बारीक वाला सबसे सेव बनता है मैंने वही यहाँ पे लिया है। और इस मशीन के अंदर के साइड में हमें चारों तरफ अच्छे तरीके से तेल लगा देना है ताकि जब हम बेसन को डालेंगे ना तो वो बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस तरीके से अच्छे तरीके से तेल को ग्रीस कर लीजिएगा तो बहुत ही अच्छा होगा। और आप इस मशीन से बहुत ही कम समय में बहुत सारा नमकीन बना करके तैयार कर सकते हो। बहुत ही अलग-अलग किस्म के इसमें नमकीन बनते हैं। तो अब मैंने इसमें प्लेट को लगा दिया है, आप देख सकते हो, ये देख लीजिए। और ये जो मशीन है फ्रेंड्स, आप इसे ऑनलाइन से ईज़िली परचेस कर सकते हो, फ्लिप फ्लिपकार्ट से आप इसे आसानी से ले सकते हो। तो जो ढक्कन है उसको मैंने लगा दिया है, बहुत ही टाइटली लगा देना है, ठीक है। अच्छे से बंद करिएगा, नहीं तो फिर वो हो सकता है खुल जाए। और अब हम बेसन को इस तरीके से रोल करते हुए इसको सिलेंडर का शेप दे करके हमें इसके अंदर डाल देना है और इसे खाली नहीं छोड़ना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे भर देना है ताकि आपको बार-बार खोलने की कोई ज़रूरत नहीं हो। एक ही बार में हमारा बहुत सारा नमकीन बन करके तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। और इस तरीके का एक नट होता है, उसको प्रेस करने से ईज़िली ऊपर नीचे होता है, ठीक है। तो अब हम इसको लगा देते हैं, बहुत ही टाइटली लगा दिया है मैंने, ये देख लीजिए। तो अब हमारा बिल्कुल तैयार है सेव नमकीन बनाने के लिए। तो इस तरीके से हम इसको प्रेस करते हैं, ये देख लीजिए, तो ये ईज़िली हमारा निकल जाएगी। तो चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो तेल हमारा यहाँ पे अच्छे तरीके से गर्म हो चुका है। तेल को अच्छा गर्म करने के बाद ही आपको डालना है, ठीक है। तेल अगर हल्का गर्म होगा तो फिर नमकीन अच्छा नहीं बनेगा। इस तरीके से प्रेस करने से ईज़िली जो नमकीन है वो बाहर निकलती है। आप देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, कितना अच्छा लग रहा है दिखने में। ये बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार होते हैं। और जैसे ही हम नमकीन को डाल देंगे ना, जो गैस का जो फ्लेम है उसको आपको मीडियम पे कर देना है, ठीक है। एकदम बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे या फिर बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे हम इसे फ्राई नहीं करेंगे, मीडियम फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है। और एक साइड से जैसे ही हल्का से सीख जाएगी तब हम इसको पलटेंगे फ्रेंड्स। तो एक दो मिनट के लिए अच्छे तरीके से सीख चुकी है। अब हम इसको पलट देंगे दूसरे साइड से। और इसे फ्राई करने में बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लगती है, करीब आपको एक से दो मिनट लगेगा एक बैच को फ्राई करने में। इसमें जो झाग है वो बहुत ही कम हो जाएगी जब ये फ्राई हो जाएगी। ये देख लीजिए, अभी इसमें बिल्कुल भी झाग नहीं है, आप देख सकते हो, यानी कि फ्राई होकर के तैयार हो चुकी है। बहुत ही ये क्रिस्पी हो जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है। तो एक बैच हमारा सेव नमकीन बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। मैं आपको वापस से और एक बार दिखाती हूँ, ये देख लीजिए, बहुत ही ईजिली हमारी सेव निकलती है। बहुत तरीके से आप घर में ही ढेरों सारा नमकीन बना करके तैयार कर सकते हो।
और जैसे ही हम इसको डाल देंगे और गैस का फ्लेम जो है उसको आपको मीडियम पे कर देना है, ठीक है। अगर आप इसको पूरा हाई फ्लेम पर कर दोगे तो फिर ये बहुत जल्दी जल जाएगी और इसे बहुत ज़्यादा अगर आप इसे लो फ्लेम पे कर देंगे तो फिर जो सेव है वो बहुत ही ज़्यादा ऑयली बन जाएगी फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये एक साइड से हल्की से सीख चुकी है, मैंने इसको पलट दिया है। इसे फ्राई करने में बहुत ही कम टाइम लगता है, आप बहुत ही कम समय में ढेरों सारा नमकीन बना करके तैयार कर सकते हो। और ये लीजिए दोस्तों, दूसरा वाला बैच भी हमारा फ्राई हो चुका है। तो सारे जो सेव नमकीन है हम इसी तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेंगे और आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ नहीं तो फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हो। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही खस्ता और बहुत ही कुरकुरी हमारी सेव नमकीन बन करके तैयार हो चुकी है। आपने देखा इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। तो आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को इसी तरीके से नई नई रेसिपीज़ देखने को मिलेंगे। बहुत ही परफेक्ट बनती है और बहुत ज़्यादा खस्ता बनता है। आप इसे एक बार बनाएंगे तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा। तो फिर मिलते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ।